Hello my dear friends, once again welcome back to my channel. आज वीडियो में आपके साथ ऐसे पौधों के नेम शेयर करूंगी जो बहुत तेज़ गर्मी में आराम से कटिंग से ग्रो हो जाते हैं। ये जितने भी प्लांट हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही हार्डी प्लांट होते हैं और कहीं पर भी ये पौधे हमें दिखने को मिल जाता है। तो अगर आपके पास है तो आप घर में कटिंग कीजिए और अगर आपके पास नहीं है तो कहीं से भी मांग के आप अगर छोटी सी कटिंग ला के भी लगा दें तो आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएगी। तो लिस्ट पे जो सबसे हार्डी और सुपर फास्ट कटिंग से ग्रो होने वाला जो समर सीजन का हैवी फ्लावरिंग करने वाला पौधा है, इसे पोचुलोका या मोस रोज़ नाइन ओ क्लॉक और पोटुलका भी इस पौधे को कहते हैं। इसके ढेरों सारे कलर हमें कहीं पर भी आसपास और नर्सरी में देखने को मिल जाता है। और अगर आपके पास है ये पौधा तो फ्रेंड्स इसकी ऊपर की आप दो दो इंच की कटिंग लीजिए और किसी भी नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगाकर एक हफ्ते तक अगर आपने छाए में लगाया तो दो इंच की कटिंग आपकी एक हफ्ते में पाँच इंच की हो जाएगी और आपको बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा। ये सारे पौधे मेरे कटिंग से तैयार हैं फ्रेंड्स और इस टाइम इसमें आप फ्लावर भी देख सकते हैं। ये पौधा ऐसा है कि इस टाइम आप कटिंग से भी ग्रो करेंगे और छोटे से पौधे में ही इनके फ्लावर आपको दिखने को मिल जाएगा, क्योंकि समर सीजन का सबसे हैवी मात्रा में फ्लावरिंग करने वाला ये पौधा होता है और सबसे कम केयर में, कम पानी में और कम फर्टिलाइज़र में चलने वाला भी ये पौधा होता है। और ये पौधा हमें नर्सरी में फ्रेंड्स फिफ्टीन रुपीज़ का भी मिल जाता है और अगर आप किसी से मांग के भी लेके आ रहे हैं तो हर कोई इस पौधे को दे भी देता है। अगर आपके वहाँ फ्रेंड्स फोर्टी से फिफ्टी डिग्री की भी टेम्परेचर हो रही है तो उस टेम्परेचर में भी ये पौधा कटिंग से बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। आपकी कटिंग बिल्कुल भी फेल नहीं होगी अगर आपने धूप में नहीं रखा तो। आगे जो पौधा है फ्रेंड्स इसे ट्रंगल हार्ट कहते हैं। ट्रंगल हार्ट एक समर सीजन का सेकुलेंट प्लांट है फ्रेंड्स। ऐसा सेकुलेंट है जो समर सीजन में ही इसकी ग्रोइंग टाइम होती है, समर सीजन में ही ये पौधा हमें नर्सरी में मिलता है। और अगर आपके पास कोई पुराना पौधा है तो ऐसे नोटिस ज़रूर कीजिएगा कि उसके एरियल रूट निकले होंगे। जितने भी नोट एरिया होता है वहाँ से इनके छोटे-छोटे से रूट ग्रो हुए रहते हैं। तो अगर आप इसी नोट एरिया से कटिंग लेके किसी भी सैंडी सॉइल में लगाकर हल्की पानी का स्प्रे करके अगर आपने एक हफ्ते तक बिना धूप के इसे रोशनी वाली जगह पे रखा तो ऐसा नहीं है कि आपकी कटिंग फेल होगी। कुछ टिप्स होते हैं फ्रेंड्स जिन्हें हमें कटिंग के साथ-साथ फॉलो भी करना होता है, जो वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो आप कटिंग कीजिए फ्रेंड्स और टिप्स को भी थोड़ा सा फॉलो ज़रूर करें, आपकी कटिंग हंड्रेड परसेंट ग्रो होगी।
कटिंग से लगने वाले पौधों में से एक बोट लिली भी एक सुपर फास्ट ग्रोइंग पौधा होता है, जिन्हें हम ओनली डिवाइड करके अगर किसी भी नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा दें और धूप से अगर स्टार्टिंग के कुछ दिनों तक हम बचाएँ और कम पानी दें तो ये पौधा बहुत जल्दी से एक नया पौधा तैयार कर देता है। इस टाइम इनके कुछ इस तरीके से छोटे छोटे से वाइट कलर के फ्लावर्स ग्रो होते हैं, जो दिखने में काफ़ी सुंदर लगता है। और बोट लिली इसलिए कहते हैं फ्रेंड्स क्योंकि बोट शेप में से इनके फ्लावर्स ग्रो होते हैं, इसीलिए इनको बोट लिली कहते हैं। तो अगर आपके पास ये पौधा है तो इनके आसपास नोटिस ज़रूर कीजिए कि इस टाइम छोटे छोटे से इनके बेबी प्लांट हंड्रेड परसेंट ग्रो हुए होंगे। तो बस उनको आप अलग कीजिए और सैंडी सॉइल तैयार करके आप इस पौधे को लगा दीजिए। एक से आपके पास ढेरों सारे पौधे तैयार हो जाएँगे। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, इसे मैक्सिकन पिटूनिया कहते हैं। मैक्सिकन पिटूनिया एक ऐसा हार्डी और सेल्फ सीडिंग प्लांट है फ्रेंड्स कि एक बार आपको इस पौधे को अपने गार्डन में लाने की ज़रूरत होती है। उसके बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये पौधा एक पौधे से ढेरों सारे पौधे कैसे तैयार हो गए। कटिंग से भी ये पौधा बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है फ्रेंड्स, पानी में भी और सॉइल में भी इनकी कटिंग बहुत तेज़ी से ग्रो हो जाते हैं। अगर आपको कहीं से भी इसकी छोटी सी कटिंग भी अगर ऊपर की टीप की मिल रही है तो आप ला के उसे लगा दीजिए। और अगर आप हल्की सी सनलाइट में भी इनकी कटिंग को रखेंगे तो भी इनकी कटिंग बिल्कुल भी फेल नहीं होती है। ये जो पौधा है फ्रेंड्स है, ये ड्रिफनवेकिया की एक वैरायटी है, जो दिखने में काफ़ी सुंदर लगता है और इंडोर प्लांट हैं। तो इस पौधे के आसपास से बहुत सारे बेबी प्लांट इस टाइम ग्रो होते हैं। तो इनके बेबी प्लांट को आप डिवाइड करके अगर सैंडी सॉइल में लगा दें और स्टार्टिंग के कुछ दिनों तक आप छाई वाली जगह पे रखिए और पानी थोड़ा सा कम दीजिए क्योंकि ये पौधा थोड़ा सा कम पानी पसंद करता है और स्टार्टिंग में अगर हम ज़्यादा पानी देते हैं तो नीचे की इनकी कटिंग ख़राब भी हो सकता है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आपके पास है या कहीं पर भी रिलेटिव में, फ्रेंड सर्कल में अगर ये पौधा दिख रहा है तो आप एक छोटी सी कटिंग मांग के आप अपने घर में फ्री में इस पौधे को ऐड कर सकते हैं। बेबी सनरोज़ एक ऐसा फ्लावरिंग सेकुलेंट प्लांट है फ्रेंड्स जिनकी कटिंग हम ओनली गर्मी में ही कर सकते हैं। पूरे साल हम वेट करते हैं कि गर्मी आए और इस पौधे की कटिंग करें। तो आप ये मत सोचिए फ्रेंड्स कि बहुत ज़्यादा गर्मी है तो कटिंग बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। इस प्लांट की कटिंग के लिए हमें गर्मी का ही वेट करना पड़ता है और जितनी ज़्यादा गर्मी होती है उतनी ही जल्दी ये पौधा कटिंग से ग्रो हो जाता है।
बस इसी बात का ध्यान रखिएगा कि जब हम कटिंग करते हैं तो पानी का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है, ओवर वाटरिंग ज़्यादा मत कीजिएगा, नहीं तो जो कटिंग हम लगाते हैं वो नीचे से ख़राब हो जाता है। और कटिंग जब भी लिए फ्रेंड्स है तो ऊपर की टिप की कटिंग अगर आपको मिले और जो पुराना अगर प्लांट है आपके पास तो नई ब्रांच जो ग्रो हो रही है उस ब्रांच को अगर आप लगाए तो भी कटिंग बहुत जल्दी से ग्रो हो जाता है। इस पौधे को फ्रेंड्स यूफोरबिया मिली कहते हैं और यूफोरबिया मिली की बहुत सारी वैरायटी आती है जो दिखने में काफ़ी सुंदर लगता है और इनके फ्लावर्स छोटे से बड़े साइज़ के भी होते हैं। इतना हार्डी ये पौधा होता है कि इस तेज़ धूप में अगर आप इसकी कटिंग करके धूप में भी रख देंगे एक दिन तक तो भी इनकी कटिंग ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती है। किसी भी नॉर्मल गार्डन सॉइल में अगर इसकी कटिंग कटिंग करने के एक दिन बाद अगर आप लगाएं तो बहुत अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलता है। तो इस पौधे को एक बार आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। हैंगिंग बास्केट में लगने वाला ये जो पौधा है इसे वॉन्डरिंग जू कहते हैं। वॉन्डरिंग जू भी बहुत जल्दी से कटिंग से ग्रो हो जाता है और इनकी अगर चार से पाँच कटिंग एक ही बास्केट में लगा दें तो इनकी कटिंग बहुत जल्दी से ग्रो हो जाता है। बस स्टार्टिंग में आप फ्रंट से धूप से और पानी से ज़रूर बचाएं सारी कटिंग को, तो आपकी सारी कटिंग बहुत आराम से चलेगी। तो ये थे कुछ प्लांट्स हैं जिनकी कटिंग आप तेज़ गर्मी में भी कर सकते हैं। कुछ टिप्स को मैंने वीडियो में शेयर किया है तो इसे फॉलो ज़रूर करें। और चैनल में अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ एक बार बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत।